दोस्तों, अगर आपके pf account में आपका नाम या आपकी Date of birth गलत है तो आप ऑनलाइन भी ठीक करा सकते हैं। दोस्तों, वो ऑनलाइन किस तरीके से ठीक करा सकते हैं मैं आपको आगे प्रोसेस करके दिखाने वाला हूँ। दोस्तों, अगर ऑनलाइन नहीं होता है तो ऑफलाइन कराना होता है, लेकिन दोस्तों ऑनलाइन पहले करके देख लीजिए, मैं आपको बताता हूँ प्रोसेस वो किस तरीके से होगा। जो आप ऑनलाइन अपने pf account में आपका नाम गलत है या आपकी Date of birth गलत है तो उसको कैसे सही करा सकते हैं, उसमें कैसे करेक्शन करा सकते हैं, उसकी प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आप pf account होल्डर हैं तो आपको पता होगा कि दोस्तों pf account में जो Date of birth है बिल्कुल राइट होनी चाहिए आपके एज पर आधार, मतलब आधार कार्ड के अकॉर्डिंग सही होनी चाहिए। दोस्तों कभी-कभी क्या होता है, कुछ pf account होल्डर्स दोस्तों जो हमारा आधार कार्ड होता है, पहले तो हमारा pf account में Date of birth अलग होती है, लेकिन बाद में अपना आधार कार्ड अपडेट करा लेते हैं। तो ऐसे में दोस्तों क्या होता है, हमारे pf account में और हमारे आधार कार्ड में Date of birth अलग-अलग हो जाती है। तो दोस्तों हमें epfo में रिक्वेस्ट डालनी पड़ती है कि हमारी Date of birth हमारी जो आधार कार्ड में है सेम टू सेम वैसी ही कर दें, क्योंकि उसके बिना दोस्तों आप पैसा विड्रॉल नहीं कर सकते, आप कोई भी फॉर्म फिल नहीं कर सकते तब तक आपका Date of birth, आपका नाम, आपकी सारी डिटेल एज पर आधार नहीं होगी, मतलब आधार के तरीके से आधार वाली ही डिटेल आपके pf account में जब तक नहीं होगी। चलिए दोस्तों मैं प्रोसेस आपको करके दिखा देता हूँ कि वो किस तरीके से आपको रिक्वेस्ट डालनी है अपना नाम या अपने Date of birth को करेक्शन कराने के लिए। चलिए दोस्तों सबसे पहले आपको आ जाना है गूगल पर। गूगल खोलने के बाद दोस्तों सिंपली सर्च बार में सर्च करेंगे हम मेंबर होम। दोस्तों मेंबर होम सर्च करेंगे दोस्तों, जो पहली वेबसाइट खुलेगी हमारी epfo की unified portal dash man dot E P F India dot G O V dot in. Simply दोस्तों इस पर करेंगे हम क्लिक। ये दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद epfo का पोर्टल खुल जाएगा। दोस्तों इस पोर्टल में राइट साइड में आपको देख रहे होंगे uan Password और कैप्चा मांगा जा रहा है। दोस्तों अपना uan नंबर, अपना पासवर्ड और अपना कैप्चा डाल के हमें अपने अकाउंट में हो जाना है साइन इन। दोस्तों अगर आपके पास पासवर्ड नहीं है, आपने पासवर्ड बनाया नहीं या फिर भूल गए हैं, तो दोस्तों पासवर्ड बनाने के लिए ऑलरेडी वीडियो बना रखी है मैंने। दोस्तों वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और दोस्तों uan नंबर भी अगर आप भूल गए हैं, uan नंबर आपने कंपनी से लिया था आप भूल गए हैं या फिर दोबारा नहीं मिल पा रहा है कंपनी से, तो uan नंबर भी अपने आधार कार्ड के अकॉर्डिंग फाइंड कर सकते हैं। वो किस तरीके से कर सकते हैं मैंने वीडियो बना रखी है, वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोनों चीज़ के लिए वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चलिए दोस्तों अपना uan नंबर, पासवर्ड और कैप्चा डालने के बाद मैं हो जाता हूँ अपने अकाउंट में साइन इन। चलिए दोस्तों मैं कर लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने डाली सारी डिटेल, अब मैं होता हूँ सिंपली ये ग्रीन कलर में दिख रहा हूँ आपका साइन इन। सिंपली इस पर करेंगे क्लिक। इस पर क्लिक करते ही दोस्तों हमारे आगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस शो होगा, जिसमें दोस्तों इधर हमसे हमारी साइड में हमारी सारी डिटेल शो होंगी, जहाँ पर हमारा uan नंबर, हमारा नाम, हमारी Date of birth और हमारा जेंडर। दोस्तों पहले आपको यहाँ पर देख लेना है जो आपके आधार कार्ड में अभी यहाँ पर आपके आधार कार्ड में Date of birth है वो यहाँ पर शो हो रही है या फिर अलग है। दोस्तों मेरे केस में यहाँ पर अलग है। और दोस्तों जो मैंने कर करवानी है दोस्तों वो मेरे आधार कार्ड में अलग है, मैं आपको दिखा दूँगा अभी मैं जब डालूंगा तो दोस्तों वो डेट ऑफ बर्थ अलग है। अब आपको क्या करना है आगे, ये ऊपर आपको पांच ऑप्शन दिखेंगे, home, view, manage, account, online service. तो दोस्तों मैनेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। मैनेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों सिंपली आपको दिखेगा यहाँ पर बेसिक डिटेल। सिंपली दोस्तों जो पहला ऑप्शन है इस पर करेंगे क्लिक। बेसिक डिटेल पर क्लिक करने के बाद दोस्तों ये देखिए दोस्तों क्लिक करते ही हमारा आगे ये मॉडिफाई बेसिक डिटेल का ऑप्शन यानी पेज खुल के आ जाएगा, जिसमें दोस्तों हमारी सारी डिटेल शो होंगी। ये आधार कार्ड नंबर, हमारे लास्ट के चार डिजिट्स होंगे, हमारा नाम, हमारी डेट ऑफ बर्थ जो अभी प्रेजेंट अवेलेबल है, जो डिटेल हमारी इधर आपको दिखेगा अवेलेबल डिटेल जो अभी प्रेजेंट अवेलेबल हमारे epf account में केवाईसी के थ्रू हो रखा है, ये सब कुछ हमारा इधर से होगा। और जो आपको चेंज कराना है, रिक्वेस्ट डालनी है, वो दोस्तों इधर आपको कॉलम दिखेगा। तो दोस्तों अभी मेरे केस में ये डेट ऑफ बर्थ है, लेकिन मुझे उसके चेंज चेंज करना है जो मेरे अभी आधार कार्ड में है। तो चलिए दोस्तों इधर जो आपका नाम है, अगर आपका नाम की स्पेलिंग सही है तो आपके नाम की स्पेलिंग को वैसे ही इधर एंटर कर लेना है। और दोस्तों कुछ करेक्शन कराना है तो आप उसको भी करें, मतलब जिस प्रकार से आप आधार कार्ड में है उसी प्रकार से यहाँ पर लिखना है। दोस्तों कहना यह है कि अपने आधार कार्ड के अकॉर्डिंग इधर वाले कॉलम में डिटेल फिल करनी है। जहाँ पर आप नाम है नाम डालेंगे, उधर दोस्तों डेट ऑफ बर्थ है तो डेट ऑफ बर्थ डालेंगे। चलिए दोस्तों मैं डाल लेता हूँ। तो चलिए दोस्तों मैंने डाली डिटेल अपनी जो भी मेरे आधार कार्ड में थी मैंने इधर डाली है, और जो प्रेजेंट पहले अवेलेबल थी वो इधर आपको दिख जाएगी। उसके बाद आप इधर डिटेल डालेंगे अपनी। डिटेल डालने के बाद दोस्तों इधर आपको दिखेगा टिक के लिए कंडीशन एक दिखेगी, जहाँ पर आपको लिखा दिया जाएगा मैं अपनी पहचान स्थापित करने के लिए उद्देश्य से आधार आधारित दोस्तों कुछ इस प्रकार का आपको दिख जाएगा। मैं पूरा नहीं पढ़ रहा हूँ दोस्तों, यानी ओटीपी भेजा जाएगा आपके आधार कार्ड वाले मोबाइल नंबर को ऑथेंटिकेशन के लिए। यही दोस्तों यहाँ पर ये जो दिख रहा है आपको टर्म एंड कंडीशन जो भी है यहाँ ऑप्शन टिक करने के लिए आएगा, इसमें यही लिखा है। तो दोस्तों यहाँ पर सिंपली अपडेट पे क्लिक करेंगे। अपडेट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों ये कंफर्म डिटेल का जो पॉपअप है खुल के आ जाएगा। आपको इधर दिखेगी जो अवेलेबल डिटेल है वो इधर दिख जाएगी, और दोस्तों जो आपको चेंज कराने के लिए आप रिक्वेस्ट डाले हो वो आपको इधर दिख जाएगी। उसके बाद दोस्तों सिंपली आपको करना क्या है, अपनी चेक करने के बाद यहाँ पर ग्रीन कलर में येस है, सिंपली येस पर क्लिक करेंगे। तो देखिए दोस्तों इधर डेट आपको दिख जाएगा, आपका जो भी स्टेटस रहेगा। दोस्तों इधर देखिएगा प्रेजेंट स्टेटस सिंपली यहाँ पर पेंडिंग एट एम्प्लॉयर है। दोस्तों पहले इसको एम्प्लॉयर, आपका जो एम्प्लॉयर है इसको वो अप्रूव करेगा, उसके बाद दोस्तों आपके फील्ड ऑफिस जाएगा, जहाँ भी आपका फील्ड ऑफिस पड़ता है epfo होगा, ये वहाँ पर रिक्वेस्ट जाएगी। उसके बाद दोस्तों वो इसको अप्रूव करेंगे, फिर आपकी डेट ऑफ बर्थ आपके अकाउंट में सही कर दी जाएगी, आपका नाम आपके अकाउंट में सही कर दिया जाएगा, जो भी आपको प्रॉब्लम है जिसके लिए भी आप रिक्वेस्ट रेज कर रहे हो। तो दोस्तों मेरे केस में डेट ऑफ बर्थ के लिए प्रॉब्लम थी, तो मैं डेट ऑफ बर्थ के लिए दोस्तों मैंने यहाँ पर किया है, रिक्वेस्ट डाली है। दोस्तों इधर आपको दिख जाएगा, इधर मेरी डेट ऑफ बर्थ जो भी है, मैंने इस केस में जो भी मैंने फिल किया है डेट ऑफ बर्थ जो पहले थी दोस्तों वो दिख जाएगी, और दोस्तों जो चेंज करने के लिए रिक्वेस्ट डाली है वो इधर रेड कलर में आपको दिख जाएगा। और दोस्तों इधर कंपनी का नाम, इधर दोस्तों रेफरल नंबर, जो भी आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, इस प्रकार से आप ऑनलाइन कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है दोस्तों। और अगर इस तरीके से नहीं होती कि दोस्तों अगर कैंसिल होता है तो एक ही तरीके से होता है कि जो रिमार्क में आता है कि डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करें। दोस्तों डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए ऑप्शन कभी-कभी नहीं खुलता, क्योंकि दोस्तों वो कभी-कभी क्यों नहीं खुलता मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों अगर जो डेट ऑफ बर्थ सही कराने के लिए ज़्यादा गैप होता है मान लीजिए दोस्तों आपकी Date of birth उन्नीस सौ छियानवे है और आपको करानी है, आपको करानी है दो हज़ार। तो दोस्तों ऐसे में क्या है आपका चार हज़ार मतलब सॉरी चार साल का गैप है। आपकी जो Date of birth है उन्नीस सौ छियानवे है, मान लीजिए मैं मानने के लिए कह रहा हूँ उन्नीस सौ छियानवे है और आप सही कराना चाहते हैं, मतलब सन दो हज़ार कराना चाहते हैं, तो चार साल का गैप है। तो दोस्तों अगर ज़्यादा गैप है तो उसके लिए डॉक्यूमेंटेशन लगती है, डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे, वहाँ पर ऑप्शन खुल जाएगा ऑटोमेटिकली। जैसे आप कंपनी सेलेक्ट करोगे फिर डॉक्यूमेंट्स चूज फाइल करने के लिए, डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए ऑप्शन भी आ जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। आप अपने डॉक्यूमेंट एक से दो, मतलब मैक्सिमम आपको दो, दो डॉक्यूमेंट तो अपलोड करने हैं, जिसमें आपकी मार्कशीट भी कर सकते हो, आधार कार्ड भी, पैन कार्ड भी, मतलब दोस्तों कर सकते हो। ये दो कम से कम मिनिमम तो टू डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। और दोस्तों अगर Date of birth के जैसे मेरे केस में था कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं था दोस्तों, इसमें कुछ महीने का ही फ़र्क था, तो जो अपलोड डॉक्यूमेंटेशन का अगर दोस्तों कुछ ही महीने या एक डेढ़ साल तक का गैप है तो उसे इस केस में क्या होता है कि ऑप्शन नहीं आएगा आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने का। लेकिन दोस्तों एक डेढ़ साल से ज़्यादा का अगर आपका गैप है, आपकी Date of birth में ज़्यादा का फ़र्क है और आप ज़्यादा फ़र्क ठीक कराना चाहते हैं तो उसके लिए डॉक्यूमेंटेशन लगेगी, डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे आपको, मिनिमम टू डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना, क्योंकि epfo एक से ज़्यादा डॉक्यूमेंट देखने की कंडीशन है थोड़ा, इसी वजह से दोस्तों मैं रिकमेंड करता हूँ कि दो कम से कम आप डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं और करिए, उससे क्या होगा कि रिजेक्ट होने के बहुत कम चांस रहेंगे। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको जो जानकारी है, आपको जो मैंने सिखाया, आपको अच्छा लगा होगा। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, वीडियो कमेंट सेक्शन में बताना वीडियो कैसी थी। और दोस्तों किसी भी प्रकार के अगर आपको epf account में या pf account से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं, नहीं तो इंस्टाग्राम लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं, मैं आपकी मदद ज़रूर करूंगा। चलिए दोस्तों अब आपको समझ में आ गया है कि किस तरह हम रिक्वेस्ट डालते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं अपनी Date of birth और अपना नाम की करेक्शन के लिए अपने epf account में। चलिए दोस्तों अब चलते हैं, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपने आसपास साफ सफाई रखिए। बाय बाय, जय हिंद।